नमस्कार, स्वागत है आपका NewsyBird में और मैं हूं आपके साथ प्रगति सिन्हा। वरिष्ठ कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने अमेरिकी डॉलर के मुकाबले भारतीय रुपए के लगातार गिरने पर केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। बुधवार को ही कांग्रेस पार्टी के नए अध्यक्ष निर्वाचित हुए मल्लिकार्जुन खड़गे ने ट्वीट कर लिखा, डॉलर के मुकाबले फिर रुपया रिकॉर्ड निचले स्तर पर तिरासी पार पहुंचा। गिरता रुपया हमारी इकोनॉमी के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है। वित्त मंत्री ने कहा कि रुपया कमजोर नहीं हो रहा है, डॉलर मजबूत हो रहा है। सिर्फ बयानों से काम नहीं चलेगा, केंद्र सरकार को जल्द से जल्द ठोस कदम उठाने होंगे। मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने ट्वीट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को भी आड़े हाथ लेते हुए कहा कि अब बयानों से काम नहीं चलने वाला है। गौरतलब है कि वित्त मंत्री ने 16 अक्टूबर को कहा था कि रुपए ने अन्य उभरती बाजार मुद्राओं की तुलना में काफी बेहतर प्रदर्शन किया है। मंत्री की ये टिप्पणी रुपए के बिरासी दशमलव उनहत्तर के स्तर तक गिरने के कुछ दिनों बाद आई थी। भारतीय मुद्रा की गिरावट के बारे में बात करते हुए सीतारमन ने कहा था कि ये डॉलर के मजबूत होने के कारण ऐसा हो रहा है। उन्होंने कहा कि रुपया कमजोर नहीं हो रहा है। वित्त मंत्री ने अपनी अमेरिकी यात्रा के दौरान एक प्रेस वार्ता में कहा कि मैं इसे रुपए में गिरावट के तौर पर नहीं देखती हूँ, बल्कि इसे डॉलर के लगातार मजबूत होने के रूप में देखती हूँ। बता दें, भारतीय रुपया इस समय लगातार रसातल की ओर जा रहा है। गुरुवार को अमेरिकी डॉलर के मुकाबले रुपया तिरासी दशमलव आठ पर पहुंच गया, जो कि अब तक का सबसे निचला स्तर है। बुधवार को ये बिरासी रुपए पंचानवे पैसे के नए रिकॉर्ड निचले स्तर पर पहुंच गया था। जिस दिन पीएम नरेंद्र मोदी ने पहली बार शपथ ग्रहण की थी, उस दिन यानी 26 मई 2014 को भारतीय रिजर्व बैंक के आर्काइव के मुताबिक अमेरिकी डॉलर की तुलना में रुपया अंठावन दशमलव अंठावन के स्तर पर बंद हुआ था और आज यानी 20 अक्टूबर 2022 को कारोबार के दौरान रुपया तिरासी दशमलव बारह के स्तर तक पहुंच गया है, जो कि इकतालीस दशमलव नवासी फीसदी ज्यादा है। पिछले आठ साल में रुपए में आई ये गिरावट ऐतिहासिक है और ये मोदी काल में लगभग बिरासी प्रतिशत की गिरावट के साथ तिरासी रुपए का स्तर को पार कर चुका है। ऐसे तमाम जानकारियों के लिए देखते रहिए NewsyBird.
हर तरीके की खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा NewsyBird यूट्यूब चैनल और।
डाउनलोड करें NewsyBird ऐप।